नमस्कार दोस्तों, यूट्यूब के ज्ञान चक्षु चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। यहाँ हम रखते हैं आपके स्वास्थ्य संबंधी जानकारियों का संग्रह। सावधान हो जाइए दोस्तों, यदि आप ये प्रोडक्ट्स यूज़ करते हैं तो जिनकी सूची मैं आपको बताने जा रहा हूँ, क्योंकि रोज़ाना यूज़ में आने वाला ये जो पांच प्रोडक्ट्स हैं ये कैंसर को दावत देते हैं। कौन कौन से हैं, अब अपने आँख और कान खुले रखिए, बताता हूँ, आप ध्यान दें। ज़्यादातर लोग अपनी निखरी और बेदाग त्वचा के लिए कई तरह प्रोडक्ट्स यूज़ करते हैं और हम जो ये जो प्रोडक्ट्स प्रयोग करते हैं टीवी पर ऐड देख करके भरोसा कर लेते हैं। उनकी सच्चाई क्या है, वो बनते क्या हैं, लॉजिक क्या है, ये चीज़ें हम नहीं जानते, ना ही हम कभी जानने की कोशिश करते। हो सकता है कि ये ब्यूटी प्रोडक्ट्स आपको कुछ समय के लिए फ़ायदेमंद लगें, लेकिन ये आपकी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा हानिकारक हैं। जी हाँ, ये बात सही है जो हम कह रहे हैं। हम बात करने जा रहे हैं रोज़ यूज़ होने वाले उन प्रोडक्ट्स की जिनसे आपको कैंसर जैसी जानलेवा बीमारी हो सकती है। तो जानते हैं कौन से हैं वो प्रोडक्ट। एक नंबर पर आता है body lotion, peach milk, cocoa milk, shea butter, इन नामों वाले और ऐसे ही कई नामों वाले जो हैं बाज़ार में बॉडी लोशन उपलब्ध हैं। लोग इसे अपने अपने तरीके से ड्राई स्किन की देखभाल करने के लिए प्रयोग करते हैं और ये कंपनियां अपने अपने तरीके से ड्राइनेस दूर करने का दावा करती हैं। बॉडी लोशन में खुशबू के लिए यूज़ होने वाले फेटालेट्स नाम के फ्रेगरेंस जो तत्व हैं वो शरीर के लिए और जननांगों के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक हैं, प्रजनन अंगों के लिए बहुत ज़्यादा घातक हैं। इतना ही नहीं, कई बॉडी लोशंस में तो दोस्तों कोलतार का यूज़ होता है। कोलतार जो है वो एक ऐसा तत्व है जिससे स्किन कैंसर का खतरा कई गुना बढ़ जाता है। ऐसे में बेहतर यही है कि आप बॉडी लोशन की जगह तेल का इस्तेमाल करें। दूसरे नंबर पर दोस्तों आता है फेस वॉश। फेस वॉश में मौजूद तत्व पैराबिन जो है वो ब्रेन डैमेज करता है, पैराबिन ब्रेन डैमेज करता है। साथ ही जो स्किन है उसके लिए भी बहुत घातक है। इतना ही नहीं, ये भी जो है मानव जननांगों के लिए नुकसानदायक है। आपको बता दें कि paraben human breast cancer tissue में पाया जाता है।
ब्रेस्ट कैंसर जो होता है, उसका जो टिश्यू है, उसमें पैराबिन न्यून पाया जाता है और ये अधिकतर फेस वॉश में यूज़ होता है। इसलिए कोशिश करें कि फेस वॉश से बच के रहें। अब बात करते हैं फेस मॉइस्चराइज़र की। ऊपर बता दिए गए दो हानिकारक तत्व, फेटालेट्स और पैराबीन फेस मॉइस्चराइज़र में इन दोनों को यूज़ किया जाता है। फेस मॉइस्चराइज़र में पैराबीन को भी और फेटालेट्स को भी यूज़ किया जाता है। इनके इस्तेमाल करने की बजाय आपको हम सलाह देंगे कि आप जिसमें सुगंध ना हो, परफ्यूम ना हो, मतलब कि अप्राकृतिक कृत्रिम सुगंध ना हो, वो तेल इस्तेमाल करें। बात करते हैं डिओड्रेंट की। रोज़ाना यूज़ होने वाले डिओड्रेंट और परफ्यूम में ट्राइक्लोजन और प्रोफाइलिन ग्लाइकोल, दोबारा सुन लें, ट्राइक्लोजन और प्रोफाइलिन ग्लाइकोल, ये जो हैं तत्व पाए जाते हैं। ये तत्व फेटालेट्स और पैराबिन के साथ ही आते हैं। ऐसे में डिओड्रेंट का इस्तेमाल भी जो है वो कम घातक नहीं है। इसे यूज़ करने की जगह बहुत बढ़िया ये रहेगा कि आप नारियल के तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब आते हैं टैल्कम पाउडर पर। टैल्कम पाउडर टैल्क से बनकर तैयार होता है। टैल्क में ऑक्सीजन, मैग्नीशियम और सिलिकॉन जैसे घातक तत्व होते हैं। इसके अलावा इसमें एसबेस्टस भी होता है, जिससे कैंसर का खतरा कई गुना बढ़ जाता है। श्वास के द्वारा ऑक्सीजन ग्रहण करते हैं वो अलग बात है, लेकिन जब स्किन के द्वारा ये चीज़ें इसके साथ सिलिकॉन, मैग्नीशियम आदि के साथ शरीर में प्रवेश करती है तो स्किन कैंसर या और भी कई रोग होने की संभावनाएँ होती हैं। पिछले दिनों आपने सुना होगा, मुझे कंपनी का नाम याद नहीं, वो टेलकम पाउडर के कारण ही उस पर कई करोड़ का, कई सौ करोड़ का जुर्माना लगाया गया था। तो दोस्तों, आपसे प्रार्थना है कि आप इन चीज़ों से बचें। विशेषकर महिलाएँ जो हैं वो सुंदरता के लिए इनका प्रयोग करती हैं। तो ये जो हैं वो चंद पलों की सुंदरता दिखाई देती है, पर जीवन भर के लिए दुसाध्य या असाध्य रोग आपको दे करके चले जाते हैं। और कोई ज़रूरी नहीं कि वो रोग आपको ही हों, आपसे आपके परिवार को, आपके बच्चों को जेनेटिक भी मिलते चले जाते हैं। और कई बार संक्रामक रोग होते हैं, वो एक दूसरे को संक्रमण के कारण हो जाते हैं। इसलिए कोशिश करें कि इन चीज़ों से बचे रहें।
आप साधारण तेल, नारियल तेल वगैरह का इस्तेमाल करें, वो भी पंसारी के यहाँ से खुला मिल जाता है, या नारियल का कोई कोल्हू हो तो वहाँ से खुला ले लें। कोई ज़रूरी नहीं है कि आप किसी ब्रांडेड कंपनी का इस्तेमाल करें, क्योंकि जो ये फ़िल्टर्ड तेल बताते हैं ना कि फ़िल्टर तेल है, डबल फ़िल्टर्ड है, ट्रिपल फ़िल्टर्ड है, ये जितने ज़्यादा फ़िल्टर्ड हैं ये उतने ही ज़्यादा केमिकलाइज्ड हैं, क्योंकि बिना केमिकल के ये कोई छन्नी में से छान के तो आपको फ़िल्टर करके देते नहीं हैं, और वो केमिकल ही हार्मफुल है, वो ज़्यादातर सारे पॉइजन ही होते हैं। तो दोस्तों इन चीज़ों से थोड़ा बच के रहें। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा ये ज़रूर बताएँ कमेंट में, ताकि हम ऐसी जानकारी जुटा करके आपके सामने प्रस्तुत करने के लिए और प्रोत्साहित हों। यदि आपको वीडियो बुरा लगा हो तो आप वो भी अनलाइक कर दिए, कर दीजिए और कमेंट में बताइए। चैनल को आपने यदि सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन वाले बेल आइकन को दबा लीजिए, जिससे हमारी वीडियोज़ आपको रेगुलर मिलती रहें। आपने हमें सुना, इसके लिए आपका हार्दिक आभार, धन्यवाद। ओम।